हेलो एवरिवान दिस इस मिनाक्षी एंड दिस यूर ब्यूटिफुल सा यूट्यूब चैनल एजुकेशन रे और जैसे कि आपको पता है कि हमने अभी पिछली जो वीडियो थी उससे एक न्यू वीडियो की सिरिस की शुरुआत की थी और इन वीडियो में हम जो मैथ की कॉसेंशन आते हैं तो इनके हम कॉंसेट्स को समझने कि ट्राय कर रहे थे ठीड़ी तो इससे पहले वीडियो में हमने सिलिंडर की कॉंसेट्प को दब गलिया था और आज हम करते हैं कों के बारे सीखते हैं चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसमें तो यह हमारा क्या है कौन है तो अब हम इसमें बात करते हैं वह जैसे हम ने किया था कि हमारे तीन बेसिक कोश्चन के बारे में तो इसमें थर्ड फॉर्थ फिफ्ट और और शिक्स सबसे पहले हमारा है कि इसमें Cul fix ना acordसर कितने थे हैं तो दीजिए इसमें ये हमारा कॉन है तो इसमें एक तो ये हमारी इसमें स्ब्सक्राबर स्बीच हो गयी है तो और फिर यह वाली कर्वसर फेस हैं और एसमें हो गई दूसरी सर्कुलर फेस है तो इसका मतलब इसमें total कितनी हो गई इसमें total 2 faces हो गई एक क लिख देते हैं इसमें number of faces is equal to two है अब हम next करते है number of edges तो number of edges में देखो edges मतलब यह होती है sides अब देखिए यहां पर edges आपको पता है क्या होती है जैसे कि हाँ पर हमारी यह एक हमारी face है इसमें एक हमारा यह face है तो जहां पर भी दो face meet करते हैं उसको हम उसका क्या बोलते हैं उसको हम उसकी edge बोलते हैं तो कि एक फेस इसमें इसकी दूसरी फेस यहाँ पर यह क्या हो गई हैँ यहाँ पर यहां पर यहां पर यहां कि इसमें। धिसमें एक ही ऐज होगा ओगा किटो हम यहां पर आंसर में लिखेंगे Number of Edges is equal to one ओके अब हम बातकरते हैं number of vertex और तो यहां पर देखिए इसमें एक ही कॉर्णर है और यहां पर लिख देते हैं नंबर ओफ वर्टेक्स इस इक्वल टू वन तो यहां हमारे तीन बेसिक कोशन यहां पर कंप्लीट हो गए अब हम आगे इसकी थोड़ी और कॉंसेप्ट के अपर चलते हैं ठीक है यह जो हमारे यह कॉंसेप्ट यह अधिकतर थोड़ी से जो हायर क्लास है जैसे 8th 9th और 10th तक की जो स्टूडेंट है उनके लिए है ठीक है तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम इसमें बात करते हैं दो यूज होने वाल टम्स की पहले इसमें होती हमारी हाइट और दूसर हमारा क्या है यह हमारा पुराए कोन है कोन है तो इसमें यह वाले जो होगी इसके वर्टेक्स से लेके और यह जो सरकल बनना है इसके सेंटर तक की जो इस डिस्टेंस होगी this distance okay this distance is h या हाइट तो इसको हम डिनोट करते हैं हाइट को एच से देखो यहाँ पर यह हमारी हो जाएगी इसकी slant height this one और इसको हम किसे denote करते एल से small L से तो यह हमारी हो गई L ओके तो यह दिखो हमारा क्या बन गया यह हमारा बन गया इसमें आपका एक right angle triangle बन गया ओके समकोन तिर्बुज इसको बोलते हैं यह हमारा वह बन गया अब जो यह हमारा राइट एंगल ट्राइंगल होता है समें इसके हाइड होता है और इसकेeren सधके टो हम यहांपे लिखते हैं इसमें इसमें क्या लगएगी तो踏कोर और प्लस अगर हम इसको मान लेते हैं कि जो यह हमारा सर्कल है जो सर्कुलर फेस है इसकी जो रेडियस है यह क्या है यह आ रहा है ओके तो हम यहां पर क्या लिखेंगे हम यहां पर लिखेंगे इसको में इसको में अगर हमें कोई भी इसमें एक टर्म निकाल सकते हैं यह यूजिंग इस पाइथागोरेस थोर्यम वी कैने क्ल्गुलेट एणी ओफ वन फ्रॉम इस थ्री ओके तो चलिए अब आगी शुरू करते हैं इसमें अब हम आगे इसमें बात करते हैं करोड़ हैं तो आगर मैं इसमें कि इससे बना होता है जो हमारा कौसी से बना ओता है कि इसमें अगर मैं देखो कि यह मेरा पेस procure यह मेरा बनावा है एक किस से एक सेक्टर से यह क्या है यह हमारा एक सरकल का सेक्टर है ठीक है ना सेक्टर देखो क्या होता है जैसे सपोज ही हमारे पास क्या है यह हमारे पास एक सरकल है ओके यह सरकल है तो इसमें हमारे पास सोड़ी थोड़ा सा ्त बन गया तो ये हमारे पास क्या है this is our circle एक है तो इसमें circle में देखो ये हमारा इसमें center है तो अगर हम इसमें ऐसे कर देखो इसको इसके radius को ऐसे मिला दे तो यहां पर यह एक सेक्टर हमारा ही हो जाएगा यह हमारा माइनर सेक्टर होता है हमारा मेजर सेक्टर होता है और इनी सेक्टर से हम क्या कौन बना सकते हैं ठीक है तो देखो यहां पर जैसे सपोज मेरे पास यह है है ठीक है ये तो इस से में कैसे कौन बना सकती है ने देखो हमारा क्या ने यह हमारा इसमें बन गया ओके तो उवीं करके भीzeit हमारा क्या है सरकल है और इस में हम इस को कट कर लेते हैं तो यहां पर हमने इसको सेक्टर को कट कर लिया तो यह हमारे दो सेक्टर है वैसे तो एक सेक्टर हमारे यह है तो इससे भी हमारा देखो यह कौन बन जाएगा इस सब्सक्राइब और यह बड़ा सेक्टर है इस्से भी हमारा क्या बने जाएगा यहां पर हमारे फुछ देखे 16 ऐसकी बात करते हैं तो इसमें जो कर सक्षेस के कोंसर्प्ट को समझने के लिए इसमें आपको क्या करना पड़ेगा इसमें हमें एक ट्रिक यूज करने पड़ेगी ठीक है अब देखें वो ट्रिक क्या है अगर हम इसके यह जो हमारा सेक्टर है है ना अगर हम इसके सेक्टर के एरिया को निकालने तो इसका मतलब कि हमारा क्योंकि जो सेक्टर है इसी से हमारा क्या बनता है इसी से हमारा यह और पर रपर हो जाएगा तो फैले इसका इरियां निकालते हैं यह त्रीक क्या है कि पहले हम जो यह हमारा सेक्टर है इसको से अनुए कहले को वहाँ भीक हुआ त्रायंगलक ठील हुआ को घूत है तो हमने चाएंगे चाहनकिंश 1यट कर सकते हैं एन na numbers में divided कर लिया, and triangles में इसको हमने divide कर लिया, तो यहां पर आप इनका सब का area निकाल एपने, आपको बता है, triangle का area होता है, वो क्या होता है, half into, base into height होता है, ठीक है, तो चलिए हम इसमें start करते हैं, तो और इसमें हम इसकी धार उसका वाले ट्रैयंगल कि यह तो बेस हो जाएंगे इसका ब्ही वाले ट्रैंगल का भी 1 ऊसमौल ळाऊे लानीज में wished इसकी यह हंकि सारी यो सारा जो रेडियस है इसकि वह सब इसकी हैट न Eğer besides जाल hype हैं तो अब इसी के बेस पर चलो हम करते है अपना चलिए तो यह है हमारा कर्व सर्फेस एरिया तो कर्व सर्फेस एरिया बराबर क्या हो जाएगा को तो इरिया ओफ और ऑल एरिया ओफ ऑल ट्रैंगल्स इन्हें सटर तो जली हम जल्लिए से इसको खदम करते हैं देखिए हम अब मैं आप क्या बता है एरे इसे गल्ट होता है हाफ इंटू बेस इंटू हाइट ओके तो हम इसमें निकालते हैं अपने सेक्टर्स का एरिया तो देखो यहां पर अपने ट्राइंगल्स का एरिया तो यहां पर पहले का निकाल देती हूं हाफ इन्टू बेस बीवन इन्टू हाइट एल दूसरे का हाफ इन्टू बेस बीटू हाइट एल ठीके ना तो ऐसी हम निकालेंगे तो half into base b1 और height क्या हो जाएगी इसमें l प्लस दूसरे वाले की का area half into b2 into l ऐसी third का plus half into b3 into l और ऐसी हम इसमें कर लेंगे n तक ठीक है न इसमें हम n triangles तक कर लेंगे अब देखो इसमें हम यहां पर क्या करेंगे यहां पर हम कर लेते हम 1 1 2 3 3 4 घी अन्दर क्या बचा अब यहां पर हमारा देखो अब यह देखो आप यह बहुत ध्यान से देखो एक छोड़ा सबस्त एक छोटी सिसमें आपने कॉंसेप्ट है क्या है वह कॉंसेप्ट देखू हापर वह कॉंसेप्ट यह है आपका जो यह आपका पूरा b1 b2 b3 है और यह यह है यह वाला है यह फॉरी लेंध जो है यह हमारा जो भी 1 b2 b2 b4 bn तक तो यह क्या है यह हमारा है इस सर्कल का सर्कम्फ्रेंस ओके यह क्या है यह हमारी है इस सर्कल की सर्कम्फ्रेंस तो चलिए हम हमें पता है फॉर्मूला क्या होता है सर्कल की सर्कम्फ्रेंस कब हम यहां पर फॉर्मूला लग देते हैं B1 B2 और B3 के प्लेस पर तो चलिए हम into L और क्या फॉर्मुला होता है 2 pi r ये circumference का formula है circle के क्योंकि ये जो हमारा b1 b2 है ये क्या बना रहा है ये एक हमारा इसका circular part बना रहा है न ये circular जो edge वो बना रहा है तो इसी को हम क्या बोलेंगे इसी को हम बोल देंगे इसका circumference तो और अब देखें यहां पर यह 2 से यहां पर हो गया हमारा 2 cancel और अब क्या होगा हमारे पास अब हमारे पास यह है यहां पर half sorry half नहीं sorry sorry pi r l okay so this is the formula for the curve surface area of a cone pi r l तो ठीक है तो अब आपको इसको पूर्मिल को रटना ने पड़ेगा आप सोड़ा सो concept के साथ चलिए तो आपको चीजे लंबे टाइम तक क्या रहेंगी आपको इसको लंबे टाइम तक यह याद रहेगा आपके माइंड में सैट हो जाएगा ठीक है तो यह बहारा आगया पाई आर एल है और अब देखें यहां पर अब हम इसमें आगे करते हैं इसका टोटल सर्फेस एरिया तो टोटल सर्फेस एरिया हम इसके पीशे यहां पर देख लेते हैं अब टोटल सर्फेस एरिया तो बहुत इसी है टोटल सर्फेस एरिया क्या हो जाएगा और प्लस area of circular face. ओके है ना यही तो हो जाएगा टोटल surface area यह curve surface area और प्लस the area of this curve sorry area of this circular face. तो यहाँ पर हम इसको लिख देते हैं. अब यह हमारा क्या आया था? पाई आर एल प्लस एरिया ओफ सर्कल क्या होता है पाई आर स्क्वाइर तो यह हमारा यहां पर आ गया पाई और पाई यहां पर हमारा कॉमन और यहां से आर कॉमन तो बचा क्या हमारा है आपर एल ओकि यहां पर एल बचा और यहां पर हमारा एक अर बचा एल प्लस आर तो इसका मतलए हमारा जो फॉर्मूला आया टोटल सर्फिस एरिया पाई आर इंटू आर प्लस एल एक बात और जो मुझे आप से कहनी है वो यह कहनी है कि यह जो मैंने यह बात मतलब आपको होगी कि मैं तो अपनी उसके मतलब की बात कर रही है लेकिन आप फिर भी थोड़ा सा आपको अगर अच्छे लगे तो प्लीज ठीक है तो इसमें मुझे आपको यह बात कहلام है कि जब यह यह मैंने खोला था तो यह मैंने खोला था इसलिए कि जिसी की हैव कर सको्तकिके हमारे सूसायिटि में पहुत सारे के लिए यह अपना चैनल खुलना चाहती थी ठीक है तो अब आपको क्या करना है अगर आपको इसमें आपको भी अगर उनकी कुछ स्थाइब करना है